जय शिमाकाल हरियर आज हम बताएंगे जिदी माना हो लॉयल रहता है तो वोही रॉयल हो पाता है बी लॉयल आज है लॉयल रहता है तो लॉयल कैसे होगा माना गॉयल तब ही होगा जब अपने आप में समझदार हो मतलब इदी मानों इमानदार है तभी वो रॉयल हुपाएगा श्रेष्ट श्रेष्ट तम हुपाएगा समझदार होने के बाद ही माना ओए लॉयल होसकता है जब तक वो समझदार नहीं बना तब तक वो लॉयल नहीं होसकता है ठीक है तो कोई भी काम करने के इसमें सबसे पहले समझदार होने जलू यह तभी इमानदार हुआ जाएगा तभी रॉयलिटी पाव सकते हैं कि तो इमानदार हुने पर मानों और तरुप से क्या होता है एफिशेंट होता है और एफिशेंट होने के बाद ही मानों सब्फिशेंट होता है ठीक है बात तो इसलिए इमानों ऐफिशेंट सी चाहिए तो सही होता होता है इम्परोण्त the real and the right fuel high quality fuel means high quality performance तो जब मानो सही फिलू देता है इसकी क्यापिसिती तो जब देता है जब वर्जन का पतिसी क्योंकि आर क्योंकिया तो पर देता है तो जब आदिए पर आदिए लूट जैनने किया I call it a bearing capacity bearing tolerance limit बढ़या ठीके बात संदारी तो मानको जब तक पूनतर रूप से मानदारी के मतलब है मानदार नहीं मान बढ़्ये पूनतर रूप में आप नहीं पूनतर रूप से भक्ती साथystem साधम साधंड़ से मय बढ़ तर्बसे शद्धा पूलप वक्ति पोगत शाले पूर और शद्द पूर और समद पित होके वक्ति मतला पून तरुप से यह क्या होता है समद पर्ण समद पित वक्ति होता है ठीक है बात तो इसलिए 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 बात देखेंगे यह दी बादो कोई भी बाद है है अपने कर्म के पती यह धर्म के पती ठीक है ना तो धर्म इसका कर्म बन जाता है धर्म ही कर्म जो इसका धर्म बोलता है वो इसका कर्म बन जाता है धर्म जो बोलेगा पता है वो जी करेंगा दर्म बोटना है, कर्म करता है, ठील है, अर्शोब, धर्म जो करेगा वही बोलेगा, ठील है, ठील है, ठील है, ठील करें है, ठील है, अजुआ है, भी अटमी, रोयल मिल्लब, लुक्षरी, टॉप आफ दा हाई कॉलिटी तो यह कहां से प्राथ होती है मानों जब पोड़ता रुप से अपना सर्विंग करता है सेवा करता है मेंटेन्स करता है सर्विसिंग करता है मेंटेन्स करता है अपरेशन करता है ठीक ही बात कोईगी फिल्ड होग अपरेशन करता है अपरेशन करता है इसलिए अपने जीवन में लोयल्टी लानी होगी इमानदार होने के बाद इमानों जिम्मेदारी ले गए लेगा इसके बाद ही जो रिस्पॉंसिबिलिटी लेता है और रिस्पॉंसिबिलिटी लेने के बाद जो पार्टनर्शिप करता है कि बादी तरी के बादी तरी के बादी तरी के लिए कि इसमें न्याय धर्म और सत्ति क्या हम इसमें पूर्द रूप से रहां किसे को न्याय देने में हुआ है और सभी के लिए कि हम हम करते हमां यति-फैर्म शरी हुना है भाइन पड़ार शुवो एसलिए जिँ स्वेहार मानों सुख्य होना चाहता है पर्मेनें तौरे कि इमांदार होना पड़ेगा और इमांदार होने के लिए समझदार बढ़ना पड़ेगा और समझदार होने के लिए सुनना पड़ेगा इसको सब्देगो तो जहां चेतना विकास का कारिकर्ण चल रहा है उसको सुनना पड़ेगा उसको समझना पड़ेगा समझने के बाद ह मांदार हो सकते मांदार होने के बाद ही वह पर kork amigo जिम्हेंदारी लिन कpole सकता है ठीके बाथ इसले एफिशेंट हुई ए और अपने आपमें सफिशेंट ठीके बाथ जयश्माकाल अलगर